नमश्कार स्वागत है देश के सबसे बोल्ड और लोक्तांत्रिक बहस के शो में जहां मैं सीना ठोक कर आपको मेरी सोच बताता हूँ और चुनौती देता हूँ कि आईए इस मंच पर और साबित कीजिए कि मेरी सोच राइट नहीं रॉंग है और आज मैं आपको दो तरिश्य दो तस्वीरे दिखाना चाहता हूँ एक तरफ लाखो शरणार्थी जश्ट मना रहे हैं और इस बिल लिखने में जो नागरिक्ता संशोडन बिल है जो संसद में पारित हुआ है इस इतिहास का वो स्वागत कर रहे हैं जिसे लिखने में 70 साल की देरी हुई वो सपना पूर और देखे उन अलपसंक्यकों के चेहरों पर खुशी को खुशी नए भारतिये नागरिक बनने की और दूसरी और सोन्या गांधी गांधी परिवार द्वारा संचालित कॉंग्रस और कॉंग्रस द्वारा प्रायोजित उनकी मंडली जो वोट बैंक की राजनीती की इस तरी है और सोन्या गांधी संसत पर भी कालीक लगाए नागरिक संशोधन बिल संकीर्ण मान सिकता तो ये जश्न मनाने वाले कौन है नागरिक संशोधन बिल पास होना संसत की संकीर्ण मान सिकता है तो देश में इन खिले चेहरों को क्या कहीं अगरे करूंगा कि उनसे कि कॉंग्रस और उनके साथियों के बहकावे में नाए किसी तरह के जूट के जाल में न फसे नागरिक संशोधन बिल संकीर्ण मान सिकता तो बहुमत से बिल पारित कराने वाले सांसत क्या है सोनिया जी नागरिक संशोधन बिल पर दोनों सदनों में मिले बहुमत को आप संकीर्ण मान सिकता बता रही है तो राजिस सभा में विधेग के पक्ष में वोट करने वाले 125 सांसतों के बारे में अपनी राय भी जाहिर कर दीजी सोनिया जी लोगसभा में बिल का समर्थन करने वाले 309 सांसतों को लेकर भी अपना ज्यान जरूर बाट दीजी नागरिक संशोधन बिल संकीर्ण मान सिकता तो मन मोहन सिंग का बयान क्या है नागरिक संशोधन बिल के पास होने को काला दिन बताने वाली सोनिया जी अगर ये सदन की संकीर्ण मान सिकता है तो 2003 में मन मोहन सिंग के बयान को आप किस खाचे में रख रही है ये भी बता दीजी नागरिक संशोधन बिल पास क्या हुआ कॉंग्रेस तिल मिला गए और तो और कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने बिल के बहाने पूरी संसद और संसदिये परंपरा पर ही हमला बोल दिया सोनिया गांधी ने चिठ्ठी लिखकर कहा कि ये भारत के इतिहास का काला दिन है नागरिक्ता चंशोधन विधेक का पारित होना संकीन सोच वाली और कटर तागतों की जीत है ये उस भारत की सोच को चुनोती है जिसके लिए राष्ट्र निर्माता लड़े दी सोनिया ने लिखा है कि बीजेपी के विभाजनकारी एजंडे के खिलाब कॉंग्रेस लड़ती रहेगी सवाल ये है कि सोनिया जी की ये चिठ्ठी क्या जंता के चुने हुए नुमाइंदों और पूरी की पूरी संसत का अपमान नहीं है जब लोग सभा में इस पर चर्चा हो रही थी तो उस वक्त ना सूनिया गांधी और ना ही कॉंग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने एक शब्द कहा लेकिन अब पूर्वोतर में इमर्जंसी के हालात बताकर महौल खराब करने में पीछे नहीं है और यही वज़ा है कि पियम मोदी ने कॉंग्रेस को सवालों के कढगरे में लाख़़ा किया अगरे करूंगा कि उनसे कि कॉंग्रेस उनके साथियों के बहकावे में ना आए किसी तरह के जूट के जाल में नफसें खास करके मैं आसम के मेरे नवजबान साथियों को वहां के भाईयों को बेहनों को बरोसर दिलाना चाहता हूं उनको किसी प्रकार की चिंता करने की जर कोई भी उनके अधिकारों को नहीं छिन सकता है। कॉंग्रेस के लिए यतना ही गंभीर मुद्दा था तो आखर सोनिया और राहुल गांधी की जुबान संसद में बंद क्यों रही। क्या कॉंग्रेस के संसद में बोलने बाले नेता कुछ कहेंगे और संसद के बाहर कुछ और तरीके से बैन बाजी की जाएगे। ऐसे में सवाल ये कि क्या कॉंग्रेस के पास मुद्दे बचे नहीं तो वो बेवज़े का विवाद खड़ा कर रही है। पुराना इतिहास अगर आप देखेंगे कॉंग्रेस का तो हर्याना में जाट दंगे, भीमा कोरेगाओं के दंगे, गुजरात में पटेल अंदोलन के समय जो हिंसा हुई। सब जगे कॉंग्रेस ने अपनी राजनेतिक उल्लू को ठी करने के लिए वहाँ पर ब्रह्म फैलाया, धर और जूटा प्रचार फैलाया और मोधी विरोध में देश विरोध करने से भी नहीं कत्रा है। और देखे आज उनके जो देश विरोधी स्टैंड है उसको पाकिस्तान भी कई न कई इमरान खान भी वही बोली बोल रहा है और उसको भी हम दिखाएंगे आपको पर आप तह कीजिए कि मैं राइट हूँ या रॉंग हूँ यह लोगतांतिक मंच है और इस मंच पर मैं सब आपको चुनौती देता हूँ कि आईए साबित कीजिए कि मेरी सोच रॉंग है और इसलिए दिखे आपको दिख रहा होगा कि कुछ लोग यहां पे आए हैं कुछ सोचते होंगे कि मैं राइट हूँ कुछ सोचते होंगे कि मैं रॉंग हूँ मैं आपको परिचय करा देना और इस तोदियो में राजनेतिक विश्लेशक शुब्रू कमल दत्ता है, मेरे साथ रिशी मिश्रा है, राजनेतिक विश्लेशक है, कॉंग्रिस की तरफ जुकाव रखते हैं, मेरे साथ है परशांद पटेर सुप्रीम कोर्ट के वकील है, यह बीजेपी की तरफ थोड़ा सा जुकाव रखते हैं मेरे साथ शिवसेना के नेता और समर्थक और हमदर्द संजेक गुपता है शिवसेना है सोन्या सेना है वो शो के दौरान आप तै कीजे और मेरे साथ असली सोन्या सेना यानि कॉंग्रस पार्टी के समर्थक और हमदर्द संजीव कौशिक जुड़ चुक जो आप कह रहे हैं कि पूरोतर सुलग रहा है, वहाँ पे आग लगी हुई है, जनता का आक्रोश है, ये लोग कॉंगरस के यूथ कारेकरता जो है त्रिपूरा में बंद का एलान कर रहे हैं और उसे रोकने के लिए बीजेपी के कारेकरता उतर पड़े हैं और मैंने आपको दिर्षिय भी दिखाएं. ये किस तरीके का आप खेल खेल रहें? आप अपना उल्लू सीधा करने के लिए हर्याना में भी दंगे मचाते हैं. जाड दंगों के समय हमें पता है किसका नाम सामने आए गुजरात में भी, बीमा कॉरे गाउं में भी, जेनियू में टुकले टुक कि बीजे पी के मेनिफेस्टिव में था कि असम एकॉड को हम लागू करेंगे क्या था उसमें डिटेक्ट डिलीट एंड डिपोर्ट ये चुन चुन के निकालने की बात थी जो हिंदु मुसल्मान चुन चुन के कर रहे हैं ये तो नहीं थी आपको एजन्डे में बारती एजन्डा पार्टी के एजन्डे में ये तो कभी नहीं रहा आप जो कहना चाहते हैं और जो करना चाहते हैं वो दोनों में जमीन असमान कालतर है असम यदी सुलग रहा है तो आप बार बार जो दुआई दे रहे हैं कि असम के लिए ही हम बेहतरी के लिए ये काम कर रहे हैं कौन सी बेहतरी आपने असम के लिए कर दी क्या असम में एनर्सी शुरू किया गया था कि आप कैब लाके लागू करें और उसमें हिंदू-मुसल्मानों को बात के सुरी हंदू को सापित करने की कोशिश करें आप आप हमें ये बताए, आप हमसे सवाल कर रहे हैं, मैं आपसे ये सवाल कर रहा हूँ कि क्या NRC का एक तरह से एक्षेंशन नहीं है, CAB? संजीव कौशिक, मैं आपको बातों करने का मंच नहीं दे सकता हूँ, सर सन्जीव कौशिक, मेरी बात समझे, यहाँ पर मेरे पास 40 मिनिट का वक्त है, सबको मोका मिलेगा, मैं आपको सवाल का जवाब देंगे, आप अपनी लंबी चौडी कहानी नहीं सुनाएंगे मैं आपको ये से पूछ रहा हूँ कि अगर नौर्टीस्ट में वाके में इतना गुस्सा है तो यूट कॉंग्रेस के कारेकरता वाँ पे जाकर 24 घंटे का बंद enforce करने के लिए क्यों जा रहे हैं और हरियाना में भी यही किया आपने भीमा कोरिगाउं में भी यही किया आप लोग जाकर पूर्वत्तर में भरम क्यों पहला रहे हैं जबकि प्रधान मंत्री और ग्र्या मंत्री ने clarify किया है कि exempt है सारे नौर्टीस्ट के इलाके C.A.B. से फिर भी आप ये प्रोपगाइंडा फैला रहे हैं राहूल गांदी कह रहे हैं कि नौर्थीस्ट को क्लेंज किया जा रहा है यह किस तरीके का दुष्पचार है जवाब दीजे संजीव कौशिक संजीव कौशिक का जो सवाल है आप रिशी मिश्टा जी मुझे सवाल का जवाब दीजिए राहूल गांदी ट्वीट करके कहते हैं कि नौर्थीस्ट को एत्निकली क्लेंज किया जा रहा है तब नहीं किया जा रहा था जब बांगलानदेशी घूसपट आाकर पूरे वहां की डेमोग्रीफी को हो, मुस्लिम हो, सीफ हो, हिसाई हो, उसको बाहर कर देजे. लेकिन आज, आज जो हालात बन रहे हैं, उनके कॉन्क्रीट रूट में जाने की जरूरत है. सार, जे वोस्तर में कौन हालात बिजार रहे हैं, मुझे आज आज बता पाएंगे, ये त्रिपुरा के जो दुर्शे हैं आपके पर दिख़एंगे, आपके प्रफिर से दुर्शे देख़एंगे, महतर भी सिकन लूँगा, मानलिये, ग्रीम मंत्री जी ने जो बयां दिया क कि आज सीए भी कैप बील लानी कि क्या क्यूं जूरत पड़ी यह देश बतवारा नहीं होता तो मेरा अमीद सारी मिस्टा क्या जरूरी है कि रहुल गांदी की तरह मैं जो सवाल पूछू उसको च्छेव कर आप सब्सक्र जवाद देगी मेरा स्पेसिफिक सवाल रूट नही ही रिखना बधाता है अप चीकना बंद कंक्री कॉंक्री रूट है चोटा है आपको चीकने की ज़रूरत नहीं है मैं आपके पास फिर से आउंगा पर मैं आपको सवाल क्या पूछा हूँ और अब जवाब क्या देरे शुब्रो कमल दत्ता मेरा पॉइंट सिर्व इतना है सावर कर आप जाकर शिर्सेना को समझाइगे मैं इनसे पूछ रहा हूँ कि अगर आकरोश है वहाँ पर नौर्थीस्ट में तो कॉंग्रेस के कारेकरता वहाँ पर आग में घीर डालने का काम क्यों कर रहे हैं आप मुझे बता सकते हैं कि वहाँ पे स्थिति सामाणियध है या कॉंगरेस वाले वहाँ पे स्थिति को बिगाड़ रहे है क्योंकि मेरे पास तस्वीर है, मैंने तस्वीर है डिखाई है एक सेकंड रिशी मिश्या शुबर कमल दत्ता बंगाल से हैं शुबर कमल दत्ता जी वो जानते हैं वहाँ की वास्तिविक्ताओं को शुबर कमल दो चाहता हूँ शहजाद भाई बचपन मेरा असाम और बंगाल में गुजरा है और आपके शोव पे शुरुवात में मेरे असाम के भाईयों को एक एपिल करना चाहता हूँ और असामिया में ही करूँगा और अहम और भाई और बोहिन अपना लोगे हांटी राखा अहम घुब इंपोर्टेंट हांटी राखा तो खुब इंपोर्टेंट आसे गैग लोई अटा दूस प्रफशार होईया से गैग पके दूस प्रफशार तू एवोइट कड़ा आप शांती बरकरार रखिये भारत की अखंड़ता का सवाल है। अब मैं आता हूँ मादाम साइबा के ही बातों से वहीं से शुरू करता हूँ। संखिन मान सिखता तो मैडम साइबा आपकी पार्टी की है। लखनो पैक्ट आब भूल गए नाइटिन सिख्टीन के जब कॉंग्रेस पार्टी ने एकुसेप्ट किया था कॉम्मेनल एवार्ड यानि कि सेपरेट एलेक्टोरियट मुस्लीम लीग के साथ समझो था कॉंग्रेस पार्टी ने किया था। और उस समझोता के मुताबित कॉंग्रेस ने माना था इस देश में कि मुसल्मान अलग है इसलिए उनको सेपरेट इलेक्टोरेट दिया जाए संखिन मान सिकता तो 1949 के समली कॉंस्टिट्वेंट एसमली के डिबेट से जब पंडित नेहरू ने आशवाशन दिया था उस पार से प्लीज मैंने आपके बीच में नहीं बोलाएं प्लीज मैं आपके पास आ रहो चालिंता के साथ डिबेट करता हूं सावरकर के बात पर आप आ रहें ना उससे पहले कुछ चीजे आप सून लीजिएगा कुछ चीजे सूनने का शामता रखिए संखिन मांसिक्ता उस बात की भी है जब पंडित नहरू ने कॉंस्टिट्वेंट एसेमली पे आजवाशन दिया था कि पाकिस्तान से जितने सारे माइनरिटी आएंगे भारत पे उसको सुरक्षित रखा जाएगा कि पाकिस्तान से जीतने सारे माइनरिटी आएंगे भारत पे उस्रक्षित रखा जाएगा पॉर कमान बारा का विखा या तो आप मेरे फूल रुल को फॉल करेंगे मारों या तो अगर आपको रूल फॉल महीं करना है आपको दंगा करना है तो आप वहां पर त्रपॉरा चले रासथां। मैं आपको बहुत मुखा दिया, मैंने संजीव कौशिक को भी मुखा दिया है, आपको भी मुखा दूँगा, आप रुकेंगे पेशेंटली, प्रशांट पर टेल अभी तक बोले भी नहीं है, प्रीस, शुबर कमाल रप्ता, जल्दी से बात कम्प्रीट कीज़ें, फिर प्र वक्षा दिया जाएगा, वो भी मा संकिन मानसिक्ता का उधारन है, आएमडिटी एक्ट भी संकिन मानसिक्ता का उधारन है, वो भी संकिन मानसिक्ता का उधारन है, एक सके एक सके अमन सिना, अमन सिना, बीजे पी के राश्टे प्रवगता अमन सिना, मेरे साथ जुड़ यह है कि क्या Congress Party पार्लेमेंट में हार चुकी है यह बिल पारित हो चुका है एक्ट बन चुका है एतिहासिक कदम उठा दिया गया है तो क्या अब North East में दंगा फैलाने का काम Congress Party की तरफ से हो रहा है क्योंकि देखें दुश्पचार कैसे हो रहा है कश्मीर में जैसे दुश्पचार किया गया वैसे ही अधीरंजन चौर्दी बोल रहे है कि कश्मीर जैसे हालात हो चुके है आसाम में राहूल गांदी कह रहे है एतनिक क्लें जाकर बंद करवा रहे हैं वहाँ पर कोई जन्ता का आक्रोश नहीं है तो अमन सिनाथ क्या Congress प्रायोजित वहाँ पर हालात बिगाड़े जा रहे हैं शैजाज जी जो हमें देखने को मिल रहा है इंडिया न्यूज पे और बाकी भी कई चानल्स पे किस तरीके से ग्राउंड पे सिचुएशन को प्रवोक किया जा रहा है उससे तो यह सपश्ट ही है और मुझे लगता है बहुत भ्रांती प्हलाई जा रही है मानने ग्रे मंतरी अमिट शाजी ने जो अपना कॉम्प्रेहंसिव जवाब दिया सी एबी पे उसमें हर एक बिंदू पे जितने भी प्रश्ट थे सिना मुझे आपको एक मिनिट के लिए रोकना होगा क्योंकि एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज हमें आ रही है और मेरे साथ इस वाक्त पूरा प्रतिक्रिया अगर आपको देनी हो आयोद्या मामले में तमाम जो पूनर वचार याचिकाए हैं उसको खारिज कर दिया गया है आपकी तरस से कोई प्रतिक्रिया है इस विशेपर शेजार जी जो आयोधिया मामले में जो सुन्वाई हुई में पेटिशन की बहुत ही वेल कंसिडर्ड जज्जमेंट था और उन लाउ उन सेवरल अधर आसपेक्ट्स सारा एविडेंस जो है उसको उसको भी कोट ने ऐस फर्स्ट अपील उसको भी पूरा एनलाईज किया और उसमें एक बहुत विस्तृत एडेंडम भी था तो हर तरीके से एक मुकमल जज्जमेंट था और रिव्यू में एक्सपेक्टेड था कि इतने अच्छे जज्जमेंट के बाद इतने कॉम्परेंसिव जज्जमेंट के बाद जिसमें की सारे सब्मिशन्स को समाविश उन बची है सरकार के लिए पेटिशन्स रिजेक्ट हो गए तो अब राम मंदर पर जो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आगे बनने के लिए कोई रुकावट नहीं बाकी है और इस तरह की बाते कर रहे थे कई पक्ष पर मुझे लगता है इसके बाद इस पे पूर्ण विराम लगना चाहिए और भारत का सबसे पुराना केस था है और भारत वर्ष का एक लॉंगेस रनिंग डिस्प्यूट आप जो भी समझेए उसका रेजिलूशन हुआ है उसका पटक शेप हुआ है और आयोध्या में श्र है वो राम मंदिर पर हो चाहिए वो कोई भी फैसला हो उस पर अब देखे एक तरीके से गाड़ी आगे बढ़ रही है और सीएबी का भी फैसला आच चुका है पर कहीं ना कहीं कॉंग्रेस और उनका जो प्रायोजित लॉबी है वो भरपूर कोशिश कर रहा है कि नौर्ट आफ का सोशल मीडिया और कॉंग्रेस का सोशल मीडिया एक है आदमी चला रहा है व्यक्या मुसलिमान गुरूभी है यही भान्तिया प्लाइ जिसका सब्सक्राइब पाकिस्टान करना है जो नौर्ठ की स्टेटम को इनकरविट में रखता गया है वहां पर ये विलागूं ह सब्सक्राइब कर देखें मैं के सारे चीज़ों का आप तत्थों के आधार पे खुलासा कर देता हूं पहली बात यह है कि नागलेंट, अरुनाचल, मनिपूर, मिजोरम इन सब के परिपक्ष में ये एक्ट बिलकुल लागू नहीं होगा क्योंकि वहाँ पे इनरलाइन पार में टाइम है दूसरी बात यहाँ पे आती है कि मेघालें के परिपक्ष में, मेघालें के परिपक्ष में क्योंकि 6th schedule of the constitution वहाँ पे लागू है तो केवल केवल शिलोंग एरिया को छोड़ के बाकी किसी जगा पे ये लागू नहीं होगा इसके साथ साथ 6th schedule of the constitution आसांड के जो hill districts है, borderland है और उसके साथ नौर्थ कचार और कार्बियांग long districts है वहाँ पे लागू नहीं होगा, 6th schedule of the constitution के चलते त्रिपूरा के उपजाती इलाका जो है त्रिपूरा के जो ट्राइबल एरियास है वहाँ पे भी ये लागू नहीं होगा सिक्षेडूल अफ दा कॉंस्टिटूशन के चलते सिकिम के परिपक्ष में आर्टिकल 31 अफ दी इंडो सिकिम एक्ट उसके चलते ये एक्ट सिकिम के कहीं पर भी लागू नहीं हो सकता है और लागू नहीं होगा आसाम के कुछ इलाके जहां पर ये एक्ट अभी फिलाल लागू हो सकता है उसके आसाम एकॉर्ट के सेक्शन 6 को शंशोधियत किया जाएगा वो संचोधन के बाद आसाम के जो छोटा मोटक तोचीला का है वहाँ पर भी लागू कही हो रही है यह रिष्यमिष्या सवाल सुनिए बार बार जैसे आपने कश्मीर में भी आपने बार बार यही किया कश्मीर में हालात नॉर्मल नहीं है कश्मीर में हालात नौर्मल नी है सूप्रीम कोट मामला सुना रहा ता फिर भी कश्मीर में हालात नौर्मल नी है और आपके प्रपगांड उम्राइघ कि यहां पर रिशी मिश्रा कॉल्विस की तरह से आपको पूछ रहा है कि और पार्टी डेलिगेशन क्यों नहीं बेचते हैं अब कश्मीर के वाग कर रहा है अमान सिना अगर अगर नॉर्मल है अगर नॉर्मल है अगर नॉर्मल है नौर्टीस्ट में तो आप मुझे बताए कि वहाँ पर कर्फ्यू क्यों लगा इंटरनेट क्यों बंद है नहीं शहजाज जी सबसे पहले तो मैं कहदू मुझे नहीं समझा रहा आपने दो तीन बार कहा भी जो कॉंग्रेस से हमारे मित रहे हैं क्यों इतना चीख चिला रहे हैं शिप अमेंडमेंट बिल जो है वो देश के किसी भी नागरिक का कोई अधिकार ना तो चीनता है ना उसको किसी तरह से एफेक्ट करता है तब ये कौन लोग है शेहजाद जी जो वहाँ प्रोटेस्ट कर रहे हैं ये वही उनमें से कई इलीगल इमिगरेंट होंगे जिनकों की इस तरह का कोई डरोगा और कौन फोर्सिस है जिनकों को प्रवोसर रहे हैं किसी को कुछ समझें नहीं आ रहा है एक से किसी को कुछ समझ सुबरो कमल लगता जी रिशी मिश्चा जी किसी को को बात समझ में नहीं आ रही एक एक करके हम बात रखेंगे यहां पर हुरदंग मचाने की जरूरत नहीं है मैं आपके पास आउंगा संजीव कौशिक मेरा आप से सवाल है अमन सिना आप अपनी बात कंप्लीट कीजिए उसका जवाब मैं संजीव कौशिक से लूँगा जी आपका धन्यवाद देता हूं कि आप डिबेट में डेकोरम रखने की कोशिश करने पर इने बता दीजे इनसे आवाज भी हमारी कहीं बुलंदे और हम अगर अगर हम बोलने लगेंगे इंटरप्ट करने लेंगे तो एक शब नहीं बोल पाएंगे मैंने शांती से आपकी बात को सुना देहरे से आप देहरे रखने बाएंगे मैंने अगर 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 हालात नॉर्मल है अगर हालात नॉर्मल है तो आर्मी को वहाँ पे फ्लैग मार्च क्यों करना पड़ रहा है आप वहाँ पे इंटरनेट की सेवाएं क्यों बन कर रहे हैं आप वहाँ पे रेल वे लाइन की सेवाएं क्यों बन कर रहे हैं और कहीं पे कोई आग नहीं लगी है बाकी सब जगह नॉर्मल सी है कहीं एक दो जगह पे अगर कोई ऐसी परिस्थिती है तो ऐसा मैंटर अबंडेंट कॉशर एक दो पे लाइन ओडर मशीनरी को दूरूस रखने के लिए पूलीस प्रसाशन वो मेजर लेता है वो लियाएं संसद में बैठती है उसका संबान करती है वो गैस सोन्या गांधी को पार्लेमेंट के लिए कोई रिस्पेक्ट है इसलिए हमारा है सोन्या ब्लेंट संसदना पर बताना चाहता हूं उन्होंने एक पत्र जारी किया उस पत्र में लिखती है कि जो बिल पारित हुआ एतिहासि बिल जिससे की वहां के अलपसंख्यकों को अधिकार मिलेगा वो कहती है कि दिस इस दे विक्ट्री ऑफ नैरो माइंड़ेंड बिगेटेट फोर्स मतलब संकीन मानसिक्टा जैरीली विचारधाराओं की जीत है मतलब भारत के संसद में 311 लोकसभा में और 125 वोट पाकर इससे पहले क्या ऐसा नहीं हुआ है कि संसद में पारित कर दिये गए बिल को सुप्रीम कोट में चैलेंज किया गया है इससे पहले नहीं हुआ है ऐसा आप लोक तरफिर में संख्या के बलपे यदि संभीधान के आत्मा को कुचलते हैं तो क्यों नहीं कोई आवाज जो समय था उठाव को क्ला अध्यानि नहीं लगा उनको जो बिल दोनों सद्नों में मिज़ॉरिटी से पास हुआ है ईसाrament ब्रौ नियाना आप लोगोंने कर्फियू इंगा करके रखा राया तो जैड टी चैनल में क्या कि एक पर लों कर रहा है आप यह को पी एना हाफ यह आप लोग ने पुरा कशा कार्पियू लगा कर रह आप रिशि मिष्रा, रिशि मिष्रा रिशिर कमाली लिए कोशी है। सुझार कमाल लगता, सुझार कमाल लगता है। कि जोटे सवाल कुछा हूं सोनिया गांधी उसी संसत के सदंग में बैठी थी एक भी बार ना राहुल गांधी उनको फुरसत मिली कि वह इस विशयप पर बोले और अगर आपको लगता है कि जिन लोगों ने समर्थंग कि इसका ये नरो माइंडेट बिगेटेश मतलब जैरी लेल स्थेडियर माझ्ट का वाले है एक सकड़使ίν तो क्या शेवसेना ने जिसने लोगसभा में बिल का समर्तंग किया क्या वो भी संकीर और जैरीन है क्या नवारत की भाध के वाधा के लिए अक पता आप सब्सक्राइब जवाब दीजिए जवाब दीजिए जवाब दीजिए जवाब दीजिए जवार करके अनुआयो के दिखिया आप सावर कर थे जवाब करके अन्देज के जो छोड़े हैं का चिव से नहीं जाया है पर रूप को बतलना चाते हैं समीधान के आत्मा को चटे करना चाते हैं यह सबा जो हम से पुछारे का पॉछे लुए प्राइब आप मुझे को अब्चा परवक्तक पर बुलाएं तो बताएं निमाध मत और इस तरफ पर बिलाएं तो आप नहीं बोल पाइए यह सावर करो ना यह तो धर्म के नहीं अधार ने के चंचो अने को चले गया उप्रेंगे जो समझ वता हुआ था किसी की बात इस तरीके से यह तरीका नहीं है डिबेट का रिशी मिश्या आप बार बार सावर कर पर जा रहे हैं पर जो सवाल है उस पर जवार नहीं दे रहे हैं लुए इस तरीके से मैं डिबेट नहीं चाहता है मैं चाहता हूं कि एक एक आदमी एक अपने वक्त में बोले मैं चोटा सा ब्रेक ले रहा हूं ब्रेक के बाद हम लोटेंगे चर्चा पर और सब लोग डिसिप्लिन के साथ डिबेट करेंगे अब तक की ताजा खबरे भी जी और इससे पहले शेयर चाट के वीडियो से जटे कि क्या सोचती है शेयर चाट की जन्ति यानि नागरिक संचोधन बिल राज्य सभा में पास होने पर सुनिया गांदी ने इसे लोकतंतर का खाला अध्या बताया तो मैं उनसे कहना चाहूंगा काला अध्या या काला दिन वो था जब इंडिया से पाकिस्तान को लग कर दिया गया था सिर्फ धर्म के नाम पर नागरिक संचोधन बिल जो पास हुआ लोकसभा और राज्य सभा के अंदर इसके बास सुनिया गांदी ने पाकि ये काला अध्या है मेरा ये कहना है कि इस तरह की बात के से क्या मतलब है क्या सुनिया गांदी इसको काला अध्या क्यों मानती है क्यों इस तरह की मंगणद बाते कर रही है कि यह काला अध्याय किया होने वाला है यहां इससे इससे फाइदा ही हो दोस्तों नमस्कार दोस्तों लाग रिकता संसूदन बिद्याइक बिल जो लोगसभा और राजसभा में पास हुआ है इसको लेकर के बिपक्षी पार्टियों का ये कहना है कि ये देश के लिए काला अध्याय है और देश पे हमला है तो दोस्तों मैं इतना कहना चाहूंगा कि उनको ये देश का काला अध्याय लगता है तो मेरी राय में तो इतना है कि ये वेबुनियादी बाते हैं मुक्का खाया है कभी 80 फीसद लोग ये मानते हैं कि देखे सोनिया गांदी और कॉंग्रिस पार्टी पूर्वत्तर में जो आग लगी है उसके पीछे जिम्मिदार वही है और पधान मंत्री जो आरोप लगा रहा है वो बिल्कुल सही है सिर्फ 15 फीसद लोग इसे रॉंग मानते हैं मेरे पास बहुत कम समय बचा है तो रिशी मिश्या जी देश की जंता भी यही कह रही है और बार बार सुनिया गांदी एक एतिहासिक घडी को काला दिन बता रहे ये उनका अंकार लेकिन आपके पूल का संबन करता हूँ लेकिन मैं नहीं जानता हूँ किसमें कितने लोग भाग लियें मैं लेकिन आपके चैनल के मादें से कहना चाहता हूँ यदि प्रुवथतर में एक भी भाई की दुरगटा में मौत हुई इसके लिए नेन्द मोदी और केवल नेन्द मोदी जिम्माट होंगे ठीक है चले आज के लिए मेरे पास इतना ही समय था आपको मैं तमाम मेमानों का धनिवाद करना चाहता हूँ कल फिर हम मिलेंगे तीन बचकर पच्पन मिल्ट पर एक और सुलकते हुए बहस के साथ तब तक के लिए देखते रहे राइट या रॉंग इंडिया न्यूस पर जैन जैबार